दोस्तों, अगर एक विवादित स्थल है और उस विवादित स्थल को हिंदू समुदाय अपनी जगह मानता है या उसे अपना, अपने धरोहर मानता है, दूसरी तरफ मुस्लिम समुदाय कहता है कि वहां पर मस्जिद थी, दोनों पक्षों की को लेकर, उनके दावों को लेकर अभी तक पुष्टि नहीं हुई है। लेकिन अगर वो लोग चाहें तो अपनी अपनी जो मान्यता है उसको वो फॉलो कर सकते हैं, ऐसा हम अंदाजा देखिए यहाँ पर लगा रहे हैं। लेकिन ये जो कुछ भी हो रहा है अभी फिलहाल, जो कुछ भी अभी संज्ञान में आ रहा है वो थोड़ा हैरान कर देने वाला है। मामला यहाँ का नहीं है, उत्तर प्रदेश के शामली का बताया जा रहा है। मामला अपने आप में गंभीर है। मामला क्या है इस खबर में आपको बताऊंगी। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the VPN TV. दोस्तों, एक खबर सामने आई है, बताया जा रहा है उत्तर प्रदेश के शामली से एक खबर है जहां पर एक विवादित ढांचा, विवादित ढांचा क्यों कहा जा रहा है इसको, क्योंकि इस पर बहुत समय से विवाद है। मुस्लिम समुदाय ये दावा करता है कि वहां पर 250 साल पुरानी मस्जिद थी। हिंदू समुदाय ये दावा करता है कि वहां पर मन, मनहार राजा जो थे पहले शुरुआत में, उनका वो किला है, दुर्ग का किला बताया जाता है, तो वो उनका क्षेत्र है, यानी वो हिंदुओं का क्षेत्र है। वहां पर मुस्लिम समुदाय जाकर नमाज अदा नहीं कर सकते। अब मुस्लिम समुदाय का ये दावा है कि वो 250 साल पुरानी मस्जिद है, वहां पर 250 साल से मस्जिद जो है वहां पर विराजमान है। तो किसके दावे में सच्चाई, किसके दावे में नहीं सच्चाई, ये अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई। लेकिन आरोप एक तरफ से लगा और दूसरे तरफ से जिस शख्स ने वहां अजान पढ़ने की कोशिश की, अजान देने की कोशिश की, उसको गिरफ्तार कर लिया गया। दोस्तों, आरोपों के बल पर जिस तरीके से कार्यवाही हो रही है, आपको इस खबर में वो हम बता रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर एक खबर मैं आपको दिखा रही हूं दोस्तों, इसका देखिए कहना है कि शामली में मुस्लिम युवक द्वारा विवादित खंडहरनुमा ढांचे में अजान देने का मामला सामने आया है। वीडियो और फोटो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद लोगों में रोष है। पुलिस ने शिकायत पर मुकदमा दर्ज करते हुए आरोपी युवक को गिरफ्तार भी कर लिया है। ये मामला क्या है इस बात को समझिए। शामली जिले के गांव अहाता गौसगढ़ में चार बीघा जमीन में एक जर्जर इमारत मौजूद है। कुछ लोग सैकड़ों वर्ष पुरानी इस इमारत के मस्जिद होने का दावा करते हैं और कई लोग इसे मनहार राजाओं के दुर्ग का हिस्सा बताते हैं। जलालाबाद कस्बे के रहने वाले उमर कुरैशी नाम के युवक ने विवादित स्थल पर पहुंचकर नमाज अदा की और मौके पर एक वीडियो और फोटो जो है खींचा, सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, ऐसा आरोप है इस खबर के जरिए। वीडियो और फोटो वायरल होने के बाद स्थानीय लोगों में रोष फैल गया, जिसके बाद ग्राम प्रधान प्रतिनिधि नीरज कुमार द्वारा आरोपी युवक के खिलाफ पुलिस को तहरीर दी गई और पुलिस ने आरोपी को उसी तहरीर, उसी शिकायत के आधार पर गिरफ्तार भी कर लिया है, ऐसा बताया जा रहा है। आईपीसी की धारा 505 दो और आईटी अधिनियम के तहत उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है। स्थानीय लोगों के मुताबिक मौजूद संरचना आंशिक रूप से खंडहर हो चुकी है, जिसे कुछ लोग मनहार राजाओं से जोड़ते हैं, कई लोग इसके मस्जिद होने का दावा करते हैं। तो कुल मिलाकर अगर कहा जाए तो ये जो पूरा मामला है बहुत गंभीर है, इस पर पहले चर्चा होनी चाहिए, पहले इस, इसके जो है पुष्टि होनी चाहिए कि वहां क्या था, वहां क्या नहीं था। इसकी जांच आप आ, किसी बड़े संगठन को सौंपें जो शुरुआत से लेकर अभी तक ऐतिहासिक धरोहरों का रखरखाव कर रहा है, या फिर उस ऐतिहासिक धरोहर धरोहर पर पहले क्या था उसका इतिहास जानने की कोशिश कर रहा है, ये सब कुछ किया जाना चाहिए। लेकिन एक शख्स जिसने वही दावा किया जो दूसरे लोग कर रहे हैं, अब अगर मान लीजिए हिंदू राजाओं का आपने उसको बताया है और कल को जाकर एक हिंदू वहां जाकर पूजा पाठ करने लग जाता है और आरोप वही दूसरे पक्ष से यही लगता है कि वहां तो मस्जिद थी तो आपको पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए, तो क्या पुलिस उनको भी गिरफ्तार करेगी? ये बड़ा सवाल है। यहाँ सवाल ये नहीं उठ रहा है कि किसके दावे में कितनी सच्चाई, किसके दावे में कितना दम, वो तो पता लगाने की बात है ही, उसकी जांच आपको करनी चाहिए। लेकिन एक शख्स की शिकायत पर या आरोप पर गिरफ्तारी कहां तक सही है, सवाल ये है और ये बड़ा सवाल है दोस्तों। आप इस वीडियो को लेकर, इस पूरी खबर को लेकर, मामले को लेकर क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।